हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू संद्राइज एजूकेशन हब दोस्तो आरह सबी एलडीसी की एफिसेंसी टेस्ट श्रीज का यह तीसरा वीडियो है दो वीडियो इस पे पहले बना चुके हैं अगर आपने अभी तक वह वीडियो नहीं देखे हैं तो सबसे पहले डिस्क्रिप मानिए कि इन वीडियो को पूरा देखने के वाल आपको किसी भी कोचिंग इंस्टिट्यूट में जाकर इसके लिए पंद्राइसो दो हजार ड़ाईजार रुपए पे करने के आप शक्ता नहीं होगी आप आसानी से एफिसेंसी टेस्ट में पूरे में से पूरे नंबर है और वो प्रापT कर पाएंगे तो दॉस्तों आप इन सभी वीडियो को शुरू से लेकर अंथ तक है वो पूरा जरूर देखे अपने अन्य दोस्तों केसाथ शेयर जरूर करें वीडियो को Like जरूर करें आज को वीडियो शुरू करने से पहले अगर अबे तक मारा चैनल सब सब्सक्राइब कर लें तथा साथ ही पास के बेल आइकन को प्रेस करें ताक आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल सके तो चले दोस्तों आज का वीडियो स्टाट करते हैं देखते हैं पहला क्यूशन क्यूशन है बॉर्डी दाविड मंत्रा लीडियोर इट आकोषरशी इंता कि ड़ॉकमेट में जहां कहीं भी मंत्राले सब्द आया है उसे क्या करना है हिसलों करना है Lower euro को अपि इसके पहला तरीका है कि आप इसको पूरे डॉकमेंट में जहां भी मंत्रा लीकुप दिया वाइव वो देखें और उसे ब्रें लेकिन इस त्रीका की तरीके का यूlt नहीं करें क्योंकि इसमें काफी ज़्यादा समय लगता है और पूरी पूरी संभावना होती है कि इसमें आपका क्यूशन गलत हो सकता है क्योंकि आप हो सकता है कि कोई वर्ड आप अपने आखों से नहीं देख पाएं और वो छुट जाएं तो दूसरा तरीका कौन सा है सबसे पहले करसर को वर्ड के जो डोकुमेंट के प्रारम में लेके जाएंगे और फिर हम फाइन टूल का यूज करेंगे यहां अपने को इसमें क्या रखन सब्सक्रावन है कि μ? अब सभी Student को यह दिक्क्त आ रही था कि सर हम English में तो सब्सक्राइख कर पाते हैं लेकिन रेख रूपर पर हम आपनी में लखते हैं टो टूर में लिखते लेकीन आपको कि दो करchu करने के आथे आश्यक्ता नहीं हैं है आपको जो लिखना ही यहां लेकिन चिंतर करने की जरूरत नहीं है, आप जब इसको क्या करेंगे Find Next करेंगे तो जहां भी बंतराले सब्द है, वो इसको यहां से i Paulo करेंगा, अब इसको क्या करेंगे? पर इस तरह का वर्ड यूज किया गया हो तो इनको सबको एक साथ है वो इस पर फॉर्मेटिंग कैसे अप्लाई करें तो वह तरीका मैं आपको बताऊंगा आप आपको क्या करना है सबसे पहले डॉकॉमेंट के स्टारट में करसर को लेके जाना है फिर क्षξेस्ट क्या है अपने को रिप्लेश टूल का यूज में करना है यहां पर क्या लिखेंगे उरर्ड और रिप्लेश से और किसे मंत्रा क्या करेंगे और क्या करेंगे फोर्मेट में बोल्ड क्या होता है उन्ट में तो यहां से अपने इसको क्या कर देंगे वोड्ड और ओके फिर यह रखेंगे डिप्लेश ओल तो वर्ड है completed its search of the document and has made five replacement तो यह पांच बार इसको उपयोग है उसे क्या करना है इंडिया को हाइलाइट करना है कैसे करेंगे हैश रास दूसरा है इभ湊 यहां पर रखना है अपने को इंडिया आइं डियाई इंडिया मुआ नेक्स्ट सेivering परकार यहां से हाइलाइट करें लेकिन इसमें वह समझे हैं कि LinkedIn देखें ऐक वार देखे दोस्तों सिर्फ यह और द्यान देनी वाली बात है अपने को सिर्फ इंडिया Ьंडिया उचम च्छ नहीं करना में कि अगर कर सक्की देखिए क्या आता है फाइंड नेक्स्ट इंडिया फाइंड नेक्स्ट इंडिया यह देखिए यह इंडियन को भी इंडियन में इंडिया है पहले तो इसको भी यह हाइलाइट कर देता है अपने क्या है इसको हाइलाइट नहीं करना है इसके लिए हमें क्या करना है इस फें find whole world only इस पर क्लिक करना है तो ये शिर्फ इंडिया वर्ड को ही सब्सक्राइब करें अब फान फॉल वर्ड पे क्लिक करने के बाद जब हम सब्सक्राइब तो यह देख पार हैं आप इंडियान को सर्च नहीं करें ठीक है तो यह आप खास ध्यान रखें तो इस प्रकार एक- में आफंति लिखेंगे फोल वर्ड ओनली वर लिडिंग उडिन इस्ट पर आप देखें ईह में पिर्डूप्र गया होगा कि अगरा क्योशन है थे हां लिटर साइज ओफ वर्ड वर्ड टुट्वनटी इनदाочь डॉकमेंट डॉकुमेंट में जहां कहीं भी वर्ड सब्द का यूज हुआ है उसका फॉंट साइज अपने वो क्या करना है 20 कैसे करेंगे सबसे पहले डॉकुमेंट के प्रारम में जाएंगे एक तरीका कि आप फाइंड और यहां पर क्या रिखेंगे वर्ड वर्ड और वर्ड उनली नेक्स्ट वर्ड यहां से क्या करना है इसका फॉंट साइज है 20 ठीक है एक तो यह तरीका हो गया दूसरा तरीका वही कि कि अगर एक साथ करना हो सबको तो क्या करेंगे डॉकुमेंट के प्रारम में करसर को ले करेंगे और रिप्लेश तूट का यूज करेंगे यहां पर क्या लिखेंगे वर्ड यहां पर था ध्यूंकि में है दो रिप्लेट करना है तो में इस पर यहां पर भी डिलिक टैनली learnt दो पर त करना है फिर दिप्लेश होल जरुआ है और यहां तोन हैं साइज क्या रखना इसका कि टुन्टी कर देंगे और ओके करतेंगे फिर डिप्लेस ओल तो वर्ड एज कॉंप्लीटेड इस सर्च फॉर ओफ दॉकुमेंट एंड एज मैड टू रिप्लेसमेंट दो बार यह वर्ड यूज हुआ है डॉकुमेंट में और दोनु बार इसको र प्रकार अगर कितनी बार वर्ड यूज किया गया हो एक साथ इसको चैंज कर सकते हैं अगला क्यूसन है अंडर लाइन दा थर्टियत लाइन इन दा डॉकुमेंट में जो 30 में लाइन उसको अंडर लाइन करना है कैसे करेंगे गिनेंगे एक दो तीन चार पांच छे तो तीस तक पहुंचेंगे अगर आपको ऐसा बड़ा डोकुमेंट हो इसमें दे दिया जाए कि सो मी लाइन का अडरलाइन करें तो आप सो तक गिनेंगे तो इतमें 10 मिनट लिकर जाएंगे और आपको एक्जाम में मिलने हैं शिरफ 10 मिनट ही तो आप कैसे करेंगे इसको डा गोटू तो गोटू पर जाएंगे यहां पर आपको इसमें तीनों अप्शन हैं फाइंड रिप्लेश और गोटू गोटू में अगर जाएंग गोटू वाट यहां पर पेज सेक्शन लाइन बुकमार कमेंट फूटनोड तो आप अपने हो क्या करना है तीसमी लाइन पर ज अंडरलाइन करना है तो इसको माउस की सायता से लेप्ट क्लिक को प्रेस करते वे इसे सेलेक्ट कर लेंगे यह तो यह तरीका है सेलेक्ट करने का दूसरा तरीका है यहां से शिप्ट की प्रेस करेंगे और एरो की की मतल से एरो की को दबाते वे इसे पूरी लाइन को सेलेक है कर सकती है अब अप इसपे अंडरलाइन है वो कर देंगे इसे नेक्स्ट क्यूस्ट है एक लिक्षि मटा दा वेरिटन वर्ड इंटू वेरिगूमें 259 गंदा bleibt फिर रिप्लेश टूल का यूज करेंगे यहां पी अपने ऑप क्या लिखना है वेरिटोन वेरिटोन तो क्या यहां पे यहां पे वेरिटोन से देखिए यहां है find what find all word only और जब आप रिप्लेस करेंगे तो क्या करना है रिप्लेस्ट विद वेरी टॉन्स ठीक है और रिप्लेस ओल वर्ड हैस कंप्लेटेट इट सर्च ओफ दा डॉकुमेंट एज मेड़ थ्री रिप्लेस्मेंट ठीक है और ओके सका है तो आप जहाँ कहीं भी वर्ड है वो वर्ड में टॉन्स में आर् Ellis कर दिया गया है अच्अए आंडलाइन और वर्ड लाइग सीमिलर फार्मेटिंग और याउव य वह सैकंड्ल है ठीग है तो देखे यहां इस सोंता ऑल किया तो फॉरमेटिंग कैसे करेंगा कि अब पूर्न डोकुमेट में भी परकार की जो जो हैंए क्या करना चैनकल ऑषॉ करेंगी छीग करना है उन फ्रमस्थ नंदर भी करेंगे तो यह पर वर्ड पर यह पर देख पारें यह डॉकुमेट में शिर्फ कि इतने पर फोर्मेटिंग अब इसको क्या करना अपने को यहां से अंडरलाइन कर देंगे तो यह दोस्तों एक ध्यान देने वाली बात है और बताता हूं जैसे कि अपने को इसमें जो word है hour इसको अपने hours में change करना है और क्या करना है font size है वो 20 करना है कैसे replace यहां पर क्या रखेंगे hour or you are और change किस्त में करना है अपने को or you are us hours में ठीक है अब अपने को इसका font size कितना रखना है 20 छ्यां रखिए इसमें अपने को font size 20 रखना है तो अगर आगया format में जाएंगे तो करसर क्या है nam यहां पर होना चाहिए अगर हम कर सर्य यहां पर रखते हैं और फिर क्या करते है font और यहां से को 20 करते हैं और ओके करते हैं तो आप देख पाई यह इस पर आपका कि और nakिक करना था अलेकिन burada मिट अप्लाई किसे पाई इस पर दिया जरूर रखना है और फिर यहां से इसनों टो मंटिंज कर दिया अबwhy कर दिया गया है तो यह आप यहां पर देख रहे हैं और किज़गा अवर्स हो गया है तो दोस्तों उम्मिद करता हूं कि आपको यह कि वीडियो में जो क्यूशन कराएं वह अच्छी तरीके से समझ में आ गए होंगे फिर भी अगर आपको किसी प्रकार का डाउट हो तो मुझे कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं मैं लास्ट में वीडियो में उसको कलियर करवा दूंगा दोस्तों वीडियो को अधिक से अधि जेवाट